आज हम बनाएंगे kaju katli recipe. जब भी कोई त्यौहार हो तो हमारे दिमाग में सबसे पहले मिठाई आती है kaju katli, जो कि बाज़ार में बहुत महंगी मिलती है और मिलावटी मिलती है। तो आज हम बिल्कुल हलवाई स्टाइल में एकदम सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली एकदम प्योर kaju katli घर पर बनाकर तैयार करेंगे, वो भी बहुत कम समय में। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका multi masala cooking में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम एक मिक्सी जार ले लेंगे और इसमें हम दो कप भर के kaju डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर ये मेजरिंग कप से दो कप भर के kaju लिया। तो आप यहाँ पर कोई भी बर्तन सेट कर लें, किसी भी कटोरी या कप से नाप के ले लें। जिस भी कटोरी या कप से आप kaju नाप के लेंगे उसी से पूरा मेज़रमेंट लेना है हमने। Kaju को हमने बिल्कुल पाउडर बनाने तक पीस लेना है। तो हमने लगातार मिक्सी को नहीं चलाना है, थोड़ा रुकना है फिर चलाना है, फिर थोड़ा रुकना है फिर चलाना है। तो इस तरह का हमने पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। तो kaju तो हमारे अच्छे से पिस गए हैं, तो इसको छानने की ज़रूरत नहीं है, हम इसकी ऐसे ही kaju katli बनाएंगे। तो गैस पे रख लेंगे कढ़ाई और गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखेंगे। एक कप पानी डाल दे भर के। तो जिस कप से हमने kaju लिया था नाप के, उसी कप से हम पूरा मेज़रमेंट लेंगे। उसी कप से नाप के हम एक कप चीनी ले लेंगे। तो एक कप पानी लिया और एक कप चीनी लिया। तो दो कप kaju के साथ हमने एक कप चीनी काफ़ी है। तो अब हम यहाँ पर इसको अच्छे से चला लेंगे और जब तक इसकी एक अच्छी से चाशनी ना बन जाए तब तक हमने इसको पकाना है। तो आपने यहाँ पर ना एक या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है। चाशनी को हमने यहाँ पर पाँच से सात मिनट तक पकाना है और जब इसमें चिपचिपापन आ जाएगा तब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। तो मुझे यहाँ पर चाशनी को पकाते हुए पाँच मिनट हो गए हैं, तो दो मिनट हम इसको और पका लेंगे। तो आप टाइम देख के चाशनी को पका लें। चाशनी को ज़्यादा गाढ़ा ना करें क्योंकि अभी हमने इसमें kaju के पाउडर को भी पकाना है। तो हमने यहाँ पर ना पाँच से सात मिनट पकाने के बाद इस तरह से चेक कर लेना है। जब ये चिपचिपीपन आ जाए चाशनी में, जैसे गुलाब जामुन की चाशनी बनाते हैं, जब उस तरह से हो जाए तब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और जो हमने kaju का पाउडर पीस के रखा है उसको हम इसमें ऐड कर देंगे। ध्यान रहे गैस की फ्लेम लो रहनी चाहिए इस समय और तुरंत हमने kaju का पाउडर इसमें ऐड करना है और लगातार चलाते हुए इसको पका लेना है। तो बढ़िया से हमने इसको लगातार चलाना है, इसमें बिल्कुल भी गांठें नहीं पड़नी चाहिए। जैसे ही इसमें गांठें पड़ भी जाएँ तो आप इसको फटाफट से इस तरह से स्पैचुला से दबाते हुए इसकी गांठें जो हैं हटा दें। Kaju को चाशनी में पकाने में हमें 10 से 15 मिनट का समय लग जाएगा। हमने इसको लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए पकाना है और बढ़िया से जब इसकी कंसिस्टेंसी गाढ़ी होने लगे तब तो हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, इसको लगातार चलाना है ताकि ये बिल्कुल भी बर्तन में ना लगे। और इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी जैसे हो जाए हल्की सी गाढ़ी सी, तब आपने यहाँ पर ना इसमें एक चम्मच घी डाल देना है। उससे क्या होगा, kaju katli का जो टेस्ट है वो बढ़ जाएगा और जो मिक्स है हमारा गाढ़ा होने लगेगा, तब ये पैन से जल्दी छूट भी जाएगा। तो एक चम्मच घी डालने के बाद आप दो चम्मच भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक चम्मच घी डाला और अच्छे से हम इसको चला लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये जैसे जैसे गाढ़ा होने लगा तो पैन को भी छोड़ने लगा है। तो जब ये इस तरह की कंसिस्टेंसी में आने लगे ना, गाढ़ा होने लगे, तो अभी हम थोड़ा सा और गाढ़ा कर लेंगे इसको।
तो जब ये इस तरह से पैन को पूरी तरह से छोड़ दे तब आप इसको ना ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो ये मैंने इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। तो तब तक हम एक थाली लेंगे और इस पर हम ना थोड़ा सा घी डाल देंगे और बढ़िया से हम इसको चिकना कर लेंगे, क्योंकि हमने जिस भी बर्तन पे आप kaju katli को सेट कर रहे हो ना तो इस तरह से घी लगा के उसको अच्छे से चिकना कर लें। तो मैं थाली पे इसको सेट करूँगी। तो चलिए थाली को तो अच्छे से मैंने यहाँ पर चिकना कर लिया है। तो अब हम यहाँ पर kaju katli का मिक्स लेंगे। ये भी बढ़िया से ठंडा हो गया है, पूरी तरह ठंडा नहीं हुआ है, हल्का सा गर्म है, तो इतना ही हमें चाहिए। तो हल्का सा गर्म रहेगा तभी हम इसको ना बेल लेंगे बढ़िया से। तो बेलने से पहले हम इसको दो से तीन बार अच्छे से मसल लेंगे और उसके बाद हम इसको ना गोल कर लेंगे और अच्छे से चपटा करने के बाद इसका एक बड़ी रोटी की शेप में बेल लेंगे। हमने इसको ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, हल्का सा मोटा रखना है, ताकि जब हम इसके पीसेस कट करें ना तो वो आसानी से हमारे निकल आए। तो बढ़िया से हम इसको बेल लेंगे। तो मैंने यहाँ पर इसको एक बड़े आकार में बेल कर तैयार कर लिया है। तो अभी हम यहाँ पर इसको चारों तरफ से इसको अच्छे से सेट कर लें बढ़िया से। तो मैंने यहाँ पर बढ़िया से इसको बेल लिया है। तो अभी हम इसको ना और अच्छा दिखाने के लिए, बिल्कुल बाज़ार जैसा बनाने के लिए इस पे लगा देंगे थोड़ा सा चांदी वर्क। तो ये पूरी तरह ऑप्शनल है, अगर आप घर पे खाने के लिए बना रहे हैं तो इसको स्किप कर दीजिएगा, कोई ज़रूरी नहीं है चांदी वर्क लगाना। तो बढ़िया से हम इसको लगाने के बाद अब हम इसके पीसेस कट कर लेंगे। तो आप अपने मन चाहा पीस यहाँ पर कट कर लें, मैं इसको डायमंड शेप दे दूँगी। तो हमने यहाँ पर सारे पीस कट करके ले लिए हैं। तो अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये लीजिए, हमारी एकदम सॉफ्ट और मुंह में घुल जाने वाली बिल्कुल हलवाई स्टाइल में kaju katli बनकर तैयार है। बहुत ही कम समय में और एकदम प्योर kaju katli आप घर पर बनाकर तैयार कर सकते हैं, वो भी बहुत ही कम बजट में। बहुत ही टेस्टी लगती है और एकदम सॉफ्ट बनकर तैयार होती है। तो मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ। बिल्कुल हलवाई स्टाइल में इसका टेक्सचर आया है, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसको घर पे बनाया है। एकदम सॉफ्ट kaju katli घर पर बनकर तैयार होती है। तो आप भी बनाइए, खाइए और इन्जॉय कीजिए। तो मैं मिलती हूँ अपनी अगली एक और नई रेसिपी में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।